Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Srivastava. जैसा कि आपको पता है, दिन के दो बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं, जिसमें साइंस के science and technology का जो अलग अलग पार्ट्स हैं उनको मैं यहाँ पे कवर करता हूं। तो आज जो है ट्यूसडे के दिन हमारा ये सेशन होता है और ट्यूसडे के दिन दो बजे हमारी पूरी टीम हर दिन कोई ना कोई सब्जेक्ट आपके लिए लेकर आती है। किसी दिन हम History को डिस्कस करते हैं, किसी दिन Polity पे डिस्कशन होता है, किसी दिन आर्ट एंड कल्चर पे होता है। Geography का भी एक सेशन है जो मेरे द्वारा लिया जाता है सैटरडे को, और आज है ट्यूसडे, तो ट्यूसडे को भी मैं एक सेशन लेता हूँ जो किसके ऊपर है, science and technology. तो science and technology के ऊपर आज हम लोग बात करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, उस पर जो है चीज़ें देखेंगे। तो शुरू करेंगे आज का चैप्टर, जिसमें हम लोगों ने लास्ट सेशन में क्या स्टार्ट किया था उसके बाद आगे आज बात करने वाले हैं हम। तो देखते हैं कि क्या है हमारा चैप्टर। तो इस चैप्टर का नाम है achievements of Indians in science and technology. तो achievements of Indians in science and technology में मैंने एक पार्ट लिया था आपका, जिस पार्ट वन या पार्ट ए में हमने कुछ जो है इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट जो है हमारे उनके बारे में डिस्कशन किया था, जिसमें आपने होमी जहांगीर भाभा के बारे में पढ़ लिया था, सीवी रमन के बारे में मैंने आपको बताया था, एम विश्वेश्वरैया के बारे में बात की थी, वेंकट रमन की बात करी थी। ऐसे कई इंपॉर्टेंट जो पर्सनालिटीज़ थे इंडिया से रिलेटेड, उन पर हमारा डिस्कशन ऑलरेडी हुआ है। आज हमें और भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने इंडिया के अंदर साइंटिफिक फील्ड में बहुत बड़ा जो है अचीवमेंट हासिल किया और आज हम कई चीज़ों को एंजॉय कर पा रहे हैं ड्यू टू these personalities. जैसे आज इंडिया एक मिसाइल पावर है, इसके पीछे एपीजे अब्दुल कलाम को क्रेडिट जाता है। इंडिया के अंदर जो है पेलियो बॉटनी पर स्टडी है, इसका क्रेडिट बीरबल साहनी को जाता है। बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा हमारे जो बर्डमैन कहलाते हैं सलीम अली जी, उनकी बात की जाती है। तो ऐसे कई लोग हैं जो हमारे अलग अलग फील्ड से रिलेटेड हैं और जिनको हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो ये देखा जाए तो इस पर आपको मेंस राइटिंग में भी आंसर्स आते हैं डायरेक्टली कि आपको अलग अलग जो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने science and technology की फील्ड में बहुत सारी चीज़ें स्टैब्लिश करी हैं और हमारे लिए हमारी लाइफ को फिजिबल बनाया है, ऐसी पर्सनालिटीज़ को हम यहाँ पर स्टडी करते हैं। तो आज भी हम बहुत सारी पर्सनालिटीज़ हैं जो पिछले लेक्चर में रह गई थी, उनको आज हम कवर करेंगे, जो हमारे सिलेबस में भी आपको देखने मिलेगा कि इनके बारे में पूछा जाता है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को भी देखेंगे तो वहाँ से भी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। तो शुरू करेंगे आज का सेशन। इसके अलावा कोई भी तरह की डाउट्स हैं सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं। मेल आईडी मेरी है, यहाँ पर आप मेल कर सकते हैं। ऊपर दिए गए टेलीग्राम लिंक पर इस लेक्चर की पीडीएफ मैं अपलोड कर देता हूँ, वहाँ से आप जो है पीडीएफ अपलोड भी कर सकते हैं। इसके अलावा यूपीएससी का अगर लाइव कोर्स की बात करें तो हमारा सेकंड बैच जो है बैच नंबर टू स्टार्ट होने वाला है। कब से? ग्यारह जुलाई सुबह आठ बजे से। ये मॉर्निंग बैच है, अभी इवनिंग बैच में पूरे एडमिशन क्लोज हो गए हैं। तो ये जो है अगर किसी को भी अवेल करना है तो eighteen thousand nine hundred ninety nine में जो है ये कोर्स है और इसमें आपको कोड यूज़ करना है मनीष लाइव। तो इस कोड को यूज़ करने पर आपको ये फैसिलिटी मिलेगी। इसके अलावा जो हमें पढ़ना था तो हम एक एक करके जो है हम ऑलरेडी सेवन इंडियन साइंटिस्ट को डिस्कस कर चुके हैं लास्ट सेशन में। तो सेवन में हमने, जैसे मैंने बताया, सीवी रमन के बारे में, रमन इफेक्ट की बात करी थी, एम विश्वेश्वरैया की बात करी थी। जिन लोगों ने भी लास्ट लेक्चर देखा है उनको याद होगा होमी जहांगीर की मैंने आपको कहानी सुनाई थी, वेंकट रमन की बात करी थी। तो आज भी कुछ पर्सनालिटीज़ लेंगे जो हमारे इंडिया के अंदर science and technology की फील्ड में, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में जिन्होंने बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ करी है, उसके बारे में बात कर रहे हैं हम। तो अब हमारा जो है सेवन पर्सनालिटीज़ हो चुकी हैं, एट्थ पर्सनालिटी के बारे में बात करने वाले हैं। तो जो लोग आज का लेक्चर देख रहे हैं वो पुराना लेक्चर भी जरूर देख लीजिए, तो आपकी एक पूरी कंटिन्यूटी हो जाएगी। और इन दोनों लेक्चर्स में जितने इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं उनको मैं यहाँ कवर करा दूंगा। आ, सर आपने साइंस वाला सेशन की सेपरेट प्लेलिस्ट, ठीक है, साइंस वाली, science and technology की भी प्लेलिस्ट हम अलग बनवा देंगे। अभी हमारी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी इनकी प्लेलिस्ट अलग आप लोग ने कही थी तो वो बना दी गई है, तो वो भी आप चैनल के पेज पे जाएंगे तो आपको प्लेलिस्ट में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी मिल जाएगी। साइंस एंड टेक के ये जो है एट्थ सेशन है, तो ऐसे सेवन लेक्चर्स और भी हैं, मैं उनको कंपाइल करवा दूंगा। Kindly please provide all the PDF of this session. बिल्कुल इस, इसकी पीडीएफ हंड्रेड परसेंट डाउनलोड कर लीजिएगा आप इस सेशन के बाद। इस सेशन के बाद मेरे दो सेशन है, मतलब ये एक लाइव सेशन है, इसके बाद तीन बजे भी मेरा एक लाइव सेशन होगा, उसके बाद मैं अपलोड कर दूंगा, तो वहां से आप जो है उस चीज़ को डाउनलोड कर लीजिएगा। शुरू करते हैं हमारा सेशन जो किसके बारे में है, तो साइंटिस्ट में सबसे पहले है श्रीनिवास रामानुजन। श्रीनिवास रामानुजन की बात करें तो इन्होंने मैथमेटिक्स की फील्ड में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया है और देखा जाए तो इनको कोई प्रोफेशनल ट्रेनिंग नहीं मिली, इनको कोई ऐसे टीचर नहीं मिले जिन्होंने इनको मैथमेटिक्स की सॉल्यूशंस बताए, लेकिन इन्होंने कई ऐसी चीज़ें सॉल्यूशन कर दी जो इनके खुद के, बोला जाए कि खुद का जो है इसके पीछे दिमाग था, खुद के कारण जो है इन्होंने पूरी रिसर्च करी, उन चीज़ों पर काम किया और अपने विल पावर पर जो चीज़ों को स्टैब्लिश किया। तो ऐसे व्यक्ति थे श्रीनिवास रामानुजन। इनके बारे में अगर हम बात करें तो इनका जो बर्थ हुआ ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर 1887 में, जब ब्रिटिशर्स का टाइम था, तब ये इंडिया में पैदा हुए थे और इनको काफ़ी इंटरेस्ट था मैथमेटिक्स की फील्ड में। तो he is considered to be the greatest mathematician of the twentieth century. तो बीसवीं शताब्दी के जो है काफ़ी प्रसिद्ध जो है मैथमेटिशियन मतलब गणितज्ञ कहलाते हैं ये। तो 22 दिसंबर अठारह सौ सतासी को तमिलनाडु में इनका जन्म हुआ और उन्हें 20वीं शताब्दी का सबसे महान गणितज्ञ कहा जाता है। इसके अलावा मैंने आपको बताया इनको कोई प्रोफेशनल ट्रेनिंग नहीं मिली कि कोई इनके बहुत कोई महान टीचर हो जिन्होंने इनको पढ़ाया हो और फिर ये मैथमेटिक्स में इनको इंटरेस्ट डेवलप हुआ और फिर इन्होंने बहुत सारी थ्योरम्स करी हो, ये इन्होंने खुद के बेसिस पर करी। तो खुद जो है चीज़ों को डेवलपमेंट किया है इन्होंने। तो देखा जाए तो without any formal training in pure mathematics Ramanujan made extraordinary contribution for mathematical analysis, number theory, infinite series and continued fractions. ये सारी चीज़ें आप हायर मैथमेटिक्स में पढ़ते हैं। ये सारी चीज़ें किसके द्वारा दी गई हैं? श्रीनिवास रामानुजन के द्वारा दी गई हैं। इसके अलावा जब ये तेरह साल के थे तो mastered the book on advance trigonometry जो एस एल लोनी, अगर जो भी एडवांस मैथमेटिक्स पढ़ते हैं या आपका इसके ऊपर जो एमएससी लोग करते हैं तो ऐसे लूनी की ये बुक को काफ़ी रेफर किया जाता है। इवन जो आप इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स भी पढ़ते हैं तो इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में जो एमटेक में फर्स्ट ईयर में मैथमेटिक्स पढ़ाई जाती है उसमें भी एस एल लूनी का जो है ट्रिग्नोमेट्री का जो सिद्धांत है उसको यूज़ किया जाता है। तो सिर्फ तेरह साल की एज में, सिर्फ थर्टीन ईयर्स की एज जब थी, तेरह साल की उम्र में समझिए आप कौन सी क्लास में होते हैं, तो थर्टीन इयर्स में आप लोग जो है बहुत मतलब प्राइमरी आपका एजुकेशन चल रहा होता है। मतलब आ, हमारे यहाँ जो स्टूडेंट्स का एडमिशन ही होता है फर्स्ट क्लास में जो बच्चा जाता है वो छः साल में जाता है, मतलब सेवेंथ एट्थ क्लास के टाइम की बात कर रहे हैं। सेवेंथ एट्थ में ये उस तरह की बुक सॉल्व कर रहे हैं ट्रिग्नोमेट्री जो ऐसे लूनी की है, जो बच्चे कहाँ पढ़ते हैं, या तो एम टेक में पढ़ते हैं या एम एस सीज में पढ़ते हैं, मास्टर्स जब करते हैं तब इन बुक्स को रिफर किया जाता है ट्रिग्नोमेट्री। आप बेसिक ट्रिग्नोमेट्री तो आपको चालू हो जाती है सेवन्थ एट्थ क्लास से, लेकिन ये जब तेरह साल के थे तो इन्होंने एस एल लूनी की जो किताब थी advance trigonometry and later discover sophisticated theorems on his own, और उनसे ही रिलेटेड कई थ्योरम्स जो थी, कई प्रमेय की खोज कर दी थी इन्होंने खुद अपने दम पर, किसी से हेल्प नहीं ली थी। एस एल लूनी की बुक जब इन्होंने करी थी तो एक जो है उस समय हड़कंप मच गया था ब्रिटिशर्स के अंदर कि भाई ये कौन व्यक्ति है जो बिना ऐसे किसी प्रोफेशनल ट्रेनिंग के इतना अच्छा काम कर रहा है, वो भी सिर्फ तेरह साल की उम्र में। तो ये काफ़ी बड़ा अचीवमेंट था इंडिया के अंदर। और इंडिया में टाइम टू टाइम बहुत सारे ऐसे लोग हुए हैं जिन्होंने अलग अलग तरीके से मतलब अपने ब्रेन को यूज़ करके इन्होंने बहुत सारी चीज़ें अचीव करी हैं। तो ये चीज़ें हमें कहीं ना कहीं बताती है कि अगर हमारे ब्रेन को हम राइट डायरेक्शन में यूज़ करेंगे, देखिए कुछ लोग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं, लेकिन एक चीज़ ये भी कही जाती है कि जैसे हम लोग आज पढ़ते हैं हमको कई चीज़ें टफ लगती हैं, इसमें एक चीज़ मैं सभी लोगों को बोलूँगा, क्योंकि हम लोग जो है कहीं ना कहीं डिमोटिवेट हो जाते हैं जब चीज़ें हमें नहीं समझने आती है, तो उसके पीछे एक ही चीज़ चीज़ होती है कि जब हम अपने आप में थोड़ा सा हताश होते हैं, डिमोटिवेट होते हैं, तो हम चीज़ों को छोड़ देते हैं। लेकिन आप जितनी चीज़ों के साथ इन्वॉल्व रहेंगे, जितना उसके साथ लगे रहेंगे, आपको वो चीज़ें धीरे धीरे ईजी हो जाती हैं। तो ऐसे कई उदाहरण हैं हमारी इंडिया के अंदर, कोई अलग नहीं थे, इनके पास भी वही खून था, वही ब्लड ग्रुप होगा जो आप लोगों में से कई लोगों का होगा। आप लोगों जैसे ही जो है सारी चीज़ें, एनवायरनमेंट भी वैसा ही है, वैसी ही हवा ले रहे हैं, वैसे ही खाना खा रहे हैं, उतना ही क्रोमोसोम्स है उनकी बॉडी में, तो कुछ अलग नहीं है। बट बेसिकली आपके ब्रेन में आप किस तरीके से सोचते हैं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो देखा जाए तो शुद्ध गणित में किसी भी औपचारिक परीक्षण के बिना रामानुजन ने गणितज्ञ विश्लेषण, संख्या सिद्धांत, अनंत श्रृंखला, इन्फिनाइट सीरीज और निरंतर अंशों के लिए असाधारण योगदान दिया। और तेरह साल की उम्र में एस एल लोनी द्वारा लिखित उन्नत त्रिकोणमिति, जो मतलब एडवांस ट्रिग्नोमेट्री कहा जाता है, पुस्तक पर महारत हासिल करी और अपने दम पर परिष्कृत प्रमेयों की खोज करी। तो ऐसे व्यक्ति थे कौन? श्रीनिवासन रामानुजन। कब हुए? 1887 के टाइम पर इनका जन्म हुआ है और जो है ये कहां पर हुआ था? तो तमिलनाडु में हुआ था। ये एक इंपॉर्टेंट चीज इनके बारे में याद रखेंगे। तो यहां पर ये चीज आपको समझने आई होगी।
इसके बाद देखिए नेक्स्ट व्यक्ति की तरफ बढ़ते हैं। पहले तो हम समझ गए श्रीनिवासन रामानुजन किस फील्ड से रिलेटेड थे, तो वो फील्ड थी आपकी मैथमेटिक्स फील्ड से। अब बढ़ते हैं एक और इंपॉर्टेंट फील्ड जिसको कहा जाता है space field, father of space science. हमारे इंडिया के जो स्पेस के लिए जिन्होंने काम किया उन व्यक्ति का नाम क्या है? विक्रम साराभाई। विक्रम साराभाई ने ही हमारे यहाँ एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको इसरो कहा जाता है। तो इसरो से पहले ये क्या थी? इंस्कोस्पार थी। तो ये जो है इनको काफी प्रेरणा मिली थी किससे? जब यूएस के अंदर, या हम बात करें, आज आपने एक वैक्सीन का नाम सुना होगा स्पुतनिक। जो स्पुतनिक है ये एक्चुअल में सबसे पहला मिशन था जो सक्सेसफुल मिशन था, किसके द्वारा किया गया था? रशिया के द्वारा। उस समय रशिया नाम का कोई देश नहीं हुआ करता था, उस समय यूएसएसआर कहा जाता था। जैसे आज यूएसए है तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में 50 स्टेट्स हैं, वैसे ही एक समय पर रशिया के अंदर भी बहुत सारे देश हुआ करते थे, उनको हम यूनाइटेड सोवियत संघ जो कहा जाता था, सोवियत रशियन कहा, कहा जाता था, United States of Soviet Russian, USSR. और यूएसएसआर में बहुत सारे देश होते थे। जैसे आज लड़ाइयां हो रही हैं जैसे यूक्रेन और रशिया की, ये यूएसएसआर का ही पार्ट हुआ करता था। क्रीमिया, मतलब यूरोप के बहुत सारे देश यूएसएसआर के पास हुआ करते थे। और यूएसएसआर ने स्पुतनिक नाम का जो पहला स्पेस प्रोग्राम था वो कर दिया था। आप पढ़ते हैं, जब आप वर्ल्ड History पढ़ते हैं तो वर्ल्ड History में आपको एक चीज पढ़ाई जाती है जिसको कहा जाता है कोल्ड वॉर। तो कोल्ड वॉर को ही क्या कहा जाता है? शीत युद्ध। अब ये कोल्ड वॉर होता है, इसमें असल में युद्ध नहीं होता है, लेकिन टेंशन जो होती है दो देशों में चल रही होती है, एक दूसरे में कंपटीशन चल रहा होता है। जैसे कई बार आपका कंपटीशन अपने फ्रेंड्स के साथ चल रहा होता है, उनको लगता है आपका कि आपका फ्रेंड ना आगे निकल जाए, कई बार लगता है कि हम पीछे ना रह जाएं। तो ऐसे ही कोल्ड वॉर उस समय काफ़ी ज़्यादा होता था यूएसएसआर और यूएसए के बीच में। सब बनना चाहते थे सुपर पावर। तो सबसे पहले जो है अपना स्पेस प्रोग्राम किसने जो है सक्सेसफुली भेजा? स्पुतनिक भेजा रशिया ने, मतलब यूएसएसआर ने भेजा। तो इसलिए जो है अभी जब वैक्सीन की भी बात आई थी तो वैक्सीन में भी जब रशिया ने सबसे पहले एक्सपेरिमेंट कर दिया तो उसका नाम स्पुतनिक 5 रखा, और ये वही दिखाने को था यूएसए को कि हमने आपसे पहले स्पेस प्रोग्राम को कर दिया था। तो ये तो जियोपॉलिटिक्स में होता रहता है, इसलिए मैंने ये चीज़ बताई। तो यहां पर विक्रम साराभाई का स्पुतनिक से क्या है, तो जब इन्होंने स्पेस प्रोग्राम किया तो विक्रम साराभाई ने भी हमारे प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को उस समय कन्विंस किया कि भाई भारत में आज गरीबी है, बहुत सारा पिछड़ा है भारत, लेकिन हम स्पेस की हेल्प से, हम स्पेस प्रोग्राम की हेल्प से, हम सैटेलाइट्स की हेल्प से, हम पीएसएलवी, जीएसएलवी जो प्रोग्राम्स है, लॉन्च व्हीकल्स डेवलप करेंगे आगे चलकर, और इनसे हम जो है भारत के अंदर जो छोटा तबका है उसको भी ऊपर ला सकते हैं। मतलब उस समय लगता था कि भाई अभी तो भारत गरीबी से जो है जूझ रहा है, अभी अभी बंटवारा हुआ है, इतनी सारी जनसंख्या आई है, लोगों के पास खाने की आपूर्ति नहीं है, तो हम स्पेस प्रोग्राम में क्यों खर्च करें।
लेकिन विक्रम साराभाई ने जो है जवाहरलाल नेहरू को विश्वास दिलाया कि अगर हम इस चीज़ पर काम करेंगे तो ये जो है हमारे जो छोटा तबका है, हमारे जो बिलो पॉवर्टी लाइन लोग रहते हैं, उनको बहुत फ़ायदा होगा और इसका फ़ायदा भी हुआ। एक प्रोग्राम इनके द्वारा बाद में स्टार्ट किया गया था जो आप लोगों ने देखा होगा, दूरदर्शन पर आता था, कृषि दर्शन, बहुत फेमस हुआ था। तो इनको जो है प्रेरणा बहुत सारी चीज़ों से मिली थी, इसमें स्पुतनिक भी था। इसके अलावा जब 1964 में ओलंपिक्स हुए थे, 1974 में एक ओलंपिक्स गेम हुए थे, और ये कहां हुआ था? तो अभी अभी आपने सुना है कि अभी टोक्यो ओलंपिक्स हुए थे। टोक्यो ओलंपिक्स जो था, टोक्यो ओलंपिक्स अभी 2020 का 2021 में हुआ है। इससे पहले टोक्यो ओलंपिक्स कब हुए थे? तो 1964 में हुआ था। और 1964 में जो ये टोक्यो ओलंपिक्स हुआ था, इसमें याद रखेंगे कि लाइव टेलीकास्ट मैच हुआ था आ, आपका अक्रॉस पैसिफिक। अगर हम बात करेंगे तो आप देखेंगे जापान जो है, एक जापान छोटा सा देश है जो आपको एशिया की तरफ पड़ता है, और इस तरफ जो है आप मैप पे देखेंगे तो आपको अमेरिका पड़ेगा। तो यहां पर बताया जाता है बीच में है प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशियन। तो पहली बार ऐसा लाइव टेलीकास्ट मैच हुआ था जिसको ट्रांस पैसिफिक की बात करें कि हो रहा था जापान के अंदर और उसका टेलीकास्ट अमेरिका के अलग अलग शहरों में हो रहा था। तो इससे भी काफ़ी प्रेरणा मिली विक्रम साराभाई को कि हम इन चीज़ों को देख सकते हैं। तो आपको लग रहा होगा कि भाई इससे गरीबों को क्या फ़ायदा होगा, तो देखा जाए तो आज स्पेस प्रोग्राम हमारा इतना हेल्पफुल है कि भाई किस मौसम में कौन सी फसल उगाई जाए, हमारे यहाँ कितना वर्षा होगी, कितना रेनफॉल होगा, इसके लिए कौन सी क्रॉप जो है बेहतर है। तो इसमें बहुत सारा हेल्प करता है आपको स्पेस प्रोग्राम। जो सैटेलाइट्स हैं, जीआईएस, जीपीएस का जो काम होता है उसमें रिमोट सेंसिंग, ये सारी चीज़ें आज हमें बहुत सारी मदद कर रही हैं। तो ये जो चीज़ है इनको बहुत सारी चीज़ों से प्रेरणा मिली, तो इन्होंने हमारी गवर्नमेंट को भी कन्विंस किया, क्योंकि देखा जाए सरकार अगर नहीं चाहेगी तो भाई ये प्रोग्राम्स कैसे सफल होते हैं। तो विक्रम साराभाई ने बहुत सारी चीज़, पहले पीआरएल जो थी वहां पर एक लेबोरेटरी बनाई थी जो अहमदाबाद में थी, फिर कई बड़े बड़े जो प्रोफेशनल थे अलग अलग फील्ड के, उनको लेकर इन्होंने इंस्कोस्पार नाम की एक कमेटी बनाई थी जिसमें इंडियन स्पेस कमेटी रिसर्च करके हुआ करता था। और यही बाद में चलकर 15 अगस्त 1969 को जब हमारी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी तब हमारे यहाँ इसरो बना था। लेकिन ये प्रोग्राम चालू हो गया था जवाहरलाल नेहरू के समय से ही। 1964 में जो टोक्यो ओलंपिक्स हुआ उसने भी बहुत सारा एक टर्निंग पॉइंट बोला जाता है विक्रम साराभाई ने। फिर हमारी गवर्नमेंट को भी बहुत सारा इस पे जो है कन्विंस किया और अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि हम स्पेस प्रोग्राम चालू करेंगे तो इससे हम भारत को और ज़्यादा आगे ले जा सकते हैं। हमारे जो छोटे लोग हैं, जो हमारे बिलो बिलो पॉवर्टी लाइन जो लोग हैं उनको भी हम यहाँ से उनका उद्धार कर सकते हैं। तो बेसिकली ये बहुत सारा ब्रेन चाइल्ड था विक्रम साराभाई का। विक्रम साराभाई की बात करें तो he was born on twelfth August 1919 in Ahmedabad. Gujarati थे विक्रम साराभाई और he is known as the father of Indian space programme. इन्हें भारतीय जो स्पेस प्रोग्राम है उसके लिए इनको जनक कहा जाता है। इसके अलावा he played an important role in setting up the Indian space research organisation, जो इसको स्पार हुआ करता था उसी को बनाया इन्होंने क्या, ISRO. By convincing the government of India about the importance of space program after the launch of Russian Sputnik. Sputnik की कहानी मैंने आपको बताई थी। स्पुतनिक जो था वो सबसे पहला स्पेस प्रोग्राम था जो यूएसएसआर ने लॉन्च किया था और उस समय यूएसए भी देखता रह गया था। तो यहां पर जन्म कब हुआ है? 12 अगस्त को हुआ है 1919 में, और उन्हें भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा दूसरा पॉइंट, उन्होंने रूसी स्पुतनिक के प्रक्षेपण के बाद अंतरिक्ष कार्यक्रम के महत्व के बारे में भारत सरकार को भी क्या किया है, भारत सरकार को आश्वस्त करके भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और आज हमारा जो इसरो है एक ऐसी चीज है, एक समय हम लोग जो है मोहताज हुआ करते थे दूसरे देशों पे कि हमारी कोई सैटेलाइट भेजनी है तो किसी दूसरे से भेजा जाता था। जब कारगिल युद्ध हुआ था तो भारत ने यूएसए से मदद मांगी थी कि भाई कुछ सैटेलाइट्स हमारे कारगिल वाले एरिया पर दे दो, लेकिन यूएसए उस समय पीछे हट गया था, उसने कोई हेल्प नहीं करी थी। लेकिन आज स्थिति इसरो की ये है, अगर ये स्पेस प्रोग्राम नहीं हुआ होता, आज इतने सारे छोटे-छोटे देश हैं जैसे तंजानिया है, केन्या है, इनकी जो सैटेलाइट्स हैं ये हमारे यहाँ आकर लॉन्च करवाते हैं। हमारे यहाँ पीएसएलवी जो है हमारे यहाँ इतना ज़्यादा वर्क कर रहा है कि हमने मंगलयान तक भेज दिया है। तो बेसिकली हम स्पेस प्रोग्राम में आज बहुत आगे निकल गए। तो और धीरे-धीरे और इंप्रूवमेंट करेंगे। और हमारे यहाँ जो सबसे बड़ी चीज़ है, हमारे हम कम कॉस्ट में काम करते हैं। नासा भी काम कर रहा है, यूएसए भी काम कर रहा है, जापान भी काम कर रहा है, फ्रांस की भी कई सैटेलाइट्स जा रही हैं, लेकिन उन वो लोग बहुत पैसा खर्च करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि हम कम जो है अफोर्डेबल जो है स्पेस प्रोग्राम्स कर रहे हैं और कई तरह से हम चीज़ों को, मतलब कई दूसरे छोटे-छोटे देश हमारे यहाँ से हेल्प लेते हैं। तो ये जो है सिनेरियो चेंज करने में कहीं ना कहीं विक्रम साराभाई को हम क्रेडिट देना चाहिए कि उस समय भारत में ये चीज़ सोचना एक अलग चीज़ थी और इन्होंने हमारी सरकारों को कन्विंस किया और आज हमारे इंडिया में स्पेस प्रोग्राम बहुत ही अच्छे से चल रहा है। इसका मुझे आप चेयरमैन बताइए जल्दी से कमेंट सेक्शन में कि अभी इसरो के चेयरमैन कौन है। के सिवान हुआ करते थे, लेकिन अभी वर्तमान में अभी चेयरमैन कौन है इसरो के, जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। इसके अलावा ही रिसीव्ड पद्म भूषण, इनको पद्म भूषण मिला 1966 में और पद्म विभूषण मिला 1972 में आफ्टर हिज डेथ। तो ये जो थे विक्रम साराभाई की भी डेथ 72 के अराउंड हो गई थी।
और इसके बाद जो है स्पेस प्रोग्राम को सतीश धवन जी ने संभाला था। वो जब हम स्पेस प्रोग्राम पढ़ेंगे तो ये पूरी कहानियां मैं बताऊंगा आपको। इसके अलावा भी तो पर्सनालिटी पढ़ रहे हैं, तो ये also play an important role in establishment of institute like Indian Institute of Management. आज आईआईएम अहमदाबाद को एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट माना जाता है। कोई भी एमबीए करना चाहता है तो चाहता है कि भाई कैट से आपका आईआईएम मिले, उसको भी स्टैब्लिश किसने किया? विक्रम साराभाई ने। And the Nehru Foundation for Development, ये भी अहमदाबाद में है नेहरू फाउंडेशन, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा अगर हम बात करें a crater in the moon, crater क्या होता है? तो जैसे कि भाई आपने देखा होगा कहीं पर जो है वॉल्केनो इरप्शन होता है तो यहां पर एक ऐसा कुआं सा बन जाता है, मतलब ऊपर ऐसा सरफेस होता है जो थोड़ा सा गहरा सा होता है, और इस तरह के मून के ऊपर एक क्रेटर मिला है, चांद के ऊपर एक क्रेटर मिला है, और उस क्रेटर का नाम जो है इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने, अंतर्राष्ट्रीय जो खगोलीय जो संघ है उसने उसका नाम क्या रख दिया? विक्रम साराभाई, इनके ही सम्मान में। तो ये भी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। आ, कुमार शर्मा का कहना है, बिल्कुल सोमनाथ जी हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है कुमार शर्मा का। तो देखिए इन्होंने 1966 में पद्म भूषण और उनकी मृत्यु के उपरांत पद्म विभूषण मिला। इसके बाद जो है हम यहाँ पे कह रहे हैं कि इन्होंने क्या किया है, IIM Indian Institute of Management, IIM जो है अहमदाबाद और नेहरू फाउंडेशन फॉर डेवलपमेंट जैसे संस्थानों की स्थापना में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और विज्ञान में उनके योगदान का सम्मान करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ द्वारा चंद्रमा में एक क्रेटर शांति के समुद्र का नाम उनके नाम पर रखा गया है। तो ये भी एक अचीवमेंट है हमारे लिए कि विक्रम साराभाई को इंटरनेशनल लेवल पर भी बहुत ज़्यादा जो है समझा जाता है। हमारा विक्रम भाई स्पेस सेंटर, VSSC, ये जो है बहुत सारे सेंटर्स के नाम इनके ऊपर रख दिए गए हैं। अगले साइंटिस्ट हैं सलीम अली। सलीम अली की बात करें तो वैसे तो ये इन्होंने किस फील्ड में काम किया? ऑर्थेनोलॉजी। ऑर्थेनोलॉजी क्या होती है? तो बर्ड्स की स्टडी होती है, पक्षियों का अध्ययन होता है। इन्होंने जो है इनके नाम पर सलीम अली जी के नाम पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, नेशनल पार्क है, हमारे तीन जगह पे आपको मिलेंगे। एक जो है आपका जम्मू एंड कश्मीर में है, इसके अलावा गोवा में है और केरला में है। तीनों ही जगह इनके नाम पर है। इंडिया के बर्डमैन कहलाते हैं। इंडिया के बर्डमैन कौन है? तो सलीम अली जी हैं। ऑर्थेनोलॉजिस्ट जो है ये है। हाँ बिल्कुल, ऑर्थेनोलॉजिस्ट का मतलब पक्षी विज्ञान है। तो पक्षियों के लिए जो है इन्होंने बहुत सारा कंट्रीब्यूट किया। इंडिया के जो है बर्डमैन कहलाते हैं, बर्डमैन ऑफ इंडिया।
तो देखते हैं इनके बारे में। तो ये जो है इनका जन्म कहाँ हुआ, सेकेंड नवंबर 1896 इन मुंबई। इसके अलावा he was an ornithologist and naturalist who work for conducting systematic bird service across India. तो इंडिया के अंदर बर्ड्स की सर्विसेज के लिए काम किया। And the bird book of Salim Ali helped in the development of ornithology in the Indian subcontinent. तो भारतीय उपमहाद्वीप में इन्होंने स्टैब्लिश किया है। दो नवंबर अठारह सौ छियानवे को मुंबई में जन्म हुआ था। एक पक्षी विज्ञान और प्रकृतिवादी थे जिन्होंने पूरे भारत में व्यवस्थित पक्षी सेवा के संचालन के लिए काम किया। सलीम अली की पक्षी पुस्तकों ने भारतीय उपमहाद्वीप में पक्षी विज्ञान के विकास में मदद करी। अगर हम वर्ल्ड लेवल पे बात करें कि वर्ल्ड लेवल पे ऑर्थेनोलॉजी के फादर कौन है, तो ऑर्थेनोलॉजी के फादर एक व्यक्ति मिलते हैं जिनका नाम था ए ओ ह्यूम। ए ओ ह्यूम कौन थे? जिनको कहा जाता है एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। ये नाम आपने History में सुना होगा, और मैं आपको कहाँ बता रहा हूँ, तो ये मैं बता रहा हूँ आपको science and technology में। तो ये याद रखिए, ए ओ ह्यूम ने इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाया था, लेकिन वो एक्चुअल में क्या थे, ऑर्थेनोलॉजिस्ट थे, एक पक्षी वैज्ञानिक थे जो वर्ल्ड लेवल पे जाने जाते हैं। जैसे आप सुनेंगे एम एस स्वामीनाथन को कि फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन, हरित क्रांति के जनक कौन है, एम एस स्वामीनाथन है। लेकिन वर्ल्ड लेवल पे आप नॉर्मन बोरलॉग का नाम सुनते हैं जो यूएसए से बिलोंग करते थे। वैसे ही वर्ल्ड लेवल पे जो फादर ऑफ ऑर्थेनोलॉजिस्ट हैं वो कौन है, तो वो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम है। और इसके अलावा जो इंडिया के सब कॉन्टिनेंट में है वो सलीम अली जी हैं। इसके अलावा बात करें, he is known as the birdman of India who played an important role behind the Bombay Natural History Society और important role in the creation of Bharatpur bird sanctuary, जो है Bharatpur bird sanctuary, and averted the destruction of Silent Valley National Park. जो केरला का साइलेंट वैली नेशनल पार्क था उसके भी जो है आपका जब उसका मतलब उसको धीरे धीरे खत्म किया जा रहा था, जैसे आपने देखा होगा कई जगह पर नेशनल पार्क्स की जमीन को ले लिया जाता है, उन पर जो है कोई प्रोजेक्ट बना दिया जाता है, तो वहां पे जानवरों को नुकसान होता है। तो इन्होंने भी साइलेंट वैली जो नेशनल पार्क था उस पर भी बात की थी। बिल्कुल बॉटनिस्ट भी थे लेकिन ऑर्थेनोलॉजिस्ट के फादर भी कहे जाते हैं। इसके बाद जो है in 1930 he publish research paper about the nature and activities of weaver bird. Weaver birds वो होती हैं जो अपना घोंसला खुद बना लेती हैं, वीविंग कर लेती हैं, जैसे कढ़ाई बुनाई होती है उसके जैसे। बिल्कुल 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस बना था, जिसके पीछे आप थ्योरीज पढ़ते हैं कि कौन सी थी, तो वो जो है आपका लाइटनिंग कंडक्टर थ्योरी भी होती है। इसके अलावा लाइटनिंग कंडक्टर के अलावा जो है सेफ्टी वॉल्व थ्योरी भी दी गई थी, इंडियन History का टॉपिक है, वहाँ पढ़ते हैं आप लोग। तो 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस के याद रखेंगे, ए ओ ह्यूम को बर्ड में भी याद रखें आप। इसके अलावा अगर हम बात करें, he was awarded Padma Vibhushan, इनको पद्म विभूषण मिला और इंडिया का सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है 1976 में। तो भारत के बर्डमैन के रूप में जाना जाता है, जिन्होंने बॉम्बे नेचुरल History सोसाइटी के पीछे एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, और भरतपुर पक्षी शताब्दी या आपका सेंचुरी को ही अभ्यारण्य बोला जाता है, तो इसको अभ्यारण्य कर लेंगे आप, तो के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और साइलेंट वैली नेशनल पार्क के विनाश को भी टाल दिया। इसके अलावा 1930 में उन्होंने वीवर बर्ड की प्रकृति और गतिविधियों के बारे में एक शोध पत्र प्रकाशित किया और 1976 में भारत सरकार ने उनको पद्म जो पद्म विभूषण है उससे सम्मानित किया। इसके बाद एक और व्यक्ति हैं जिन्होंने आपका मेडिकल साइंस में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है। मेडिकल साइंस की बात करें तो आज हम लोग जीन थेरेपी की बात कर ले रहे हैं, जीन जो है मैपिंग की बात करते हैं, बेबी डिजाइनिंग की बात करते हैं। मतलब आज हमारे पास इतनी टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट हो गई है कि हमारे अंदर जो जीन्स है, जैसे हमारे अंदर एक इंटेल, इंटेलिजेंस का जीन है, हमारे अंदर कोई कलर का जीन होगा, हमारे अंदर आ, किसी तरह से मतलब हमारी अलग अलग जो नेचर है हमारे, उनके जीन्स होते हैं जो हमें हमारे मदर फादर हमारे ग्रैंड पेरेंट्स से इनहेरिट होते हैं। तो इनमें भी जो चेंज हो पा रहा है, आज बायोटेक्नोलॉजी के अंदर बहुत सारे डेवलपमेंट है। हरगोविंद खुराना जी का इसमें बहुत बड़ा रोल हुआ करता था, तो इनके बारे में भी देख लेते हैं। हरगोविंद खुराना जी भारतीय मूल के ही थे, लेकिन भारत से चले गए थे। तो उनका जन्म 9 जनवरी 1922 को पश्चिमी पंजाब के रायपुर गांव में हुआ था। उस समय देखा जाए तो भारत पाकिस्तान नहीं बना था 1922 में, तो पश्चिमी जो पाकिस्तान मतलब आज वर्तमान जो पाकिस्तान है उसमें जो पंजाब आता है वहां पे इनका जन्म हुआ था रायपुर गांव में। और भारतीय मूल के एक अमेरिकी आणविक जीव विज्ञानी थे जो बाद में अमेरिका चले गए थे, तो ये इंडियन ओरिजिन के थे। 1968 में उन्होंने रॉबर्ट डब्ल्यू होली और मार्शल डब्ल्यू के साथ फियोलॉजी तथा मेडिसिन के लिए नोबेल पुरस्कार साझा किया। तो इनको नोबेल अवार्ड भी मिला है। हरगोविंद खुराना इंडिया से बिलोंग करते थे, जो बाद में जाकर कहां बस गए, यूएसए में बस गए। तो he was born on 9 January 1922 at Raipur village in West Punjab, American molecular biologist of Indian origin. 1968 में इनको क्या मिला है, नोबेल प्राइज मिला है। तो इस पर भी कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं, प्रीलिम्स का भी क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि भाई हरगोविंद खुराना जो इंडिया से बिलोंग करते थे उनको कौन सा अवार्ड मिला था, तो इनको फिजियोलॉजी और मेडिकल साइंस मिला था रॉबर्ट डब्ल्यू होली और मार्शल डब्ल्यू के साथ क्या मिला है, तो मेडिकल की फील्ड में। जैसे आज भी नोबेल जो है आपने देखा होगा फिजिक्स में मिलता है, केमिस्ट्री में मिलता है, मैथमेटिक्स में नहीं मिलता है, मैथमेटिक्स में नहीं दिया जाता है। मैथमेटिक्स को टूल माना जाता है तो उसमें नहीं दिया जाता है। एक कहानी बताई जाती है कि भाई नोबल जो थे, नोबल की जो बेटी थी उन्होंने एक मैथमेटिक्स से मैथमेटिशियन से शादी कर ली थी, इसलिए नोबल ने ये मना कर दिया था कि भाई वो किसी भी मैथमेटिशियन को जो है अवार्ड नहीं देंगे। ये भी कहानी मिलती है, लेकिन मेन जो है उसके पीछे साइंस ये बोला जाता है कि भाई मैथमेटिक्स एक सब्जेक्ट नहीं है, मैथमेटिक्स जस्ट एक टूल है। मैथमेटिक्स में आप क्या करते हो, इक्वेशंस रहती हैं, फॉर्मूले रहते हैं, आप उससे बस सॉल्यूशन निकालते हो, तो वो एक अस्त्र जैसा काम कर रहा है, वो सब्जेक्ट नहीं है, ऐसा मानते हैं, इसलिए उसमें नहीं दिया जाता है। एक कहानी मैंने आपको बताई जो उसके पीछे चलती है। इसके अलावा Nirenberg for research of nucleotides in nucleic acid, आप डीएनए पढ़ेंगे तो उसमें बहुत सारे आपको न्यूक्लिक एसिड्स जो होते हैं उसके अंदर होते हैं। वैसे तो मैं पढ़ा रहा हूँ आपको बायोलॉजी, अभी जेनेटिक्स में पढ़ाऊंगा तो वहां पर ये चीज़ें मैं और भी आपको कनेक्ट करूंगा। अभी बस ये याद रख लीजिए, इन्होंने न्यूक्लियोटाइड्स के ऊपर रिसर्च किया था। And which carry the genetic code of cell which controls the cell synthesis of proteins, जिसमें सेल के प्रोटीन का सिंथेसिस होता है। इसके अलावा he was the first person to synthesize an artificial gene in living cell. तो इन्होंने क्या किया, एक आर्टिफिशियल जीन को लिया और एक ह्यूमन के अंदर या एक लिविंग बीइंग के अंदर उसको इंप्लांट कर दिया। तो ये एक बहुत बड़ी चीज थी। And this became the foundation of research in biotechnology and gene therapy. जो मैं बोल रहा हूं कि आज हमारे जो जो फीचर्स हैं उनमें भी चेंज किए जा सकते हैं। आज बे, बेबी डिजाइनिंग जैसे फीचर्स आ गए हैं कि लोग जो है साइंटिस्ट के पास जा रहे हैं कि हमें ऐसा बेबी चाहिए, हमारे बेबी का कलर ऐसा होना चाहिए, उसके अंदर हाइट का जीन डाला जाए, उसके अंदर इंटेलिजेंस का जीन डाला जाए, उसकी आईज के जो कलर है आइरिस का उसका जो है जीन डाला जाए। तो ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो रही हैं, जिसके पीछे कई तरह की चीज़ें कही जाती हैं कि इससे जीन पूल भी कम होता है, जिस पर हम बात करेंगे। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करा दो सर science and technology का एक दो सेशन में। बिल्कुल आ, मैं करा दूंगा, लेकिन आप लोग थोड़ा सा आंसर्स लिखकर जो है थोड़ा सा इंटरेस्ट दिखाएंगे तो उस पर चीज़ हम लोग ये भी स्टार्ट कर देंगे। बिल्कुल कुमार, एकदम सही है आपका। मैंने अभी जैसे कुछ कुछ सेशंस में आंसर्स, जैसे मैं साइंस वाले सेशन में ही तो बहुत ही लिमिटेड बच्चों के आंसर्स आते हैं। बिल्कुल डिज़ाइनर बेबी एक कॉन्सेप्ट आ गया है, तो डिज़ाइनर बेबी आज इंडिया में तो नहीं है, कई दूसरे देशों में, लेकिन उसके कारण एक जो है हमारा जो यूनिवर्स है उसके अंदर कई तरह के एथिकल प्रॉब्लम्स डेवलप हो जाएंगी। एथिकल्स प्रॉब्लम भी है, इसके कारण उसको बहुत ज़्यादा प्रमोट नहीं किया जाना चाहिए, हम उसकी भी बात करेंगे। बिल्कुल जो भी डाउट्स हैं आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जो भी लग रहा है आप पूछिए ज़रूर। तो आंसर राइटिंग हम करा देंगे, डोंट वरी। हाँ, तो देखिए यहां पर समझ में आ रहा है कि भाई जीन थेरेपी और ये मतलब हमारे अंदर जो जेनेटिक चीज़ें हैं जो हमें मदर फादर से मिली उनमें भी चेंज हो सकता है। ये हरगोविंद खुराना जी का भी एक बहुत बड़ा जो है इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था। In 2007 department of biotechnology and the Indo-US Science and Technology Forum jointly created the Khurana Program. इन्होंने इनको सम्मान देने के लिए एक प्रोग्राम चालू किया, खुराना प्रोग्राम। देखिए ये कौन सा है, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी और Indo US science and technology, इन दोनों का मिला जुला प्रोग्राम था। Idioms to build a seamless community of scientist, social entrepreneurs and industrialist in India and the United States. तो यूएस और इंडिया के अंदर ये एक हमने जॉइंट वेंचर किया था और खुराना प्रोग्राम चालू किया कि ऐसे लोग आए जो बायोटेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा अचीव करें, बहुत सारी चीज़ों को रिसर्च करें, उनको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करने के लिए ये चीज़ की गई थी। तो न्यूक्लिक एसिड में न्यूक्लियोटाइड के अनुसंधान के लिए निरेनबर्ग जो कोशिका के अनुवांशिक कोड को ले जाते हैं, जो कोशिका के प्रोटीन के संश्लेषण को नियंत्रित करते हैं, और ये जीवित कोशिका में कृत्रिम जीन।
आर्टिफिशियल जीन का संश्लेषण करने वाले पहले व्यक्ति थे और ये जैव प्रौद्योगिकी और जीन चिकित्सा में अनुसंधान का आधार बना है। देखिए ये चीज़ देखा जाए तो बायोटेक्नोलॉजी कई जगहों पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। मान लिया जाए कोई बच्चा है जिसका बच, बचपन से उसका इंसुलिन नहीं बनता है, तो आज की डेट में ये पॉसिबल है कि उसको इंसुलिन के इंजेक्शन लगाने की जरूरत नहीं है, उसको बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से वो जीन ही उसमें इंप्लांट कर दिया जाता है जिससे वो इंसुलिन और बनाने लगता है। तो ये जो चीज़ है ये भी किसकी हेल्प से हो पा रही है, बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से हो पा रही है। इसके अलावा कई मेडिसिन्स होती हैं जो किससे बन पाती हैं, वो आपकी इन्हीं जीन्स को यूज़ करके जो है आपका आगर आगर की प्लेट पर उसका जो है कल्चर किया जाता है, उसके बाद उसको फॉर्म किया जाता है। तो ये चीज़ें भी आज पॉसिबल बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से हो रही हैं। दो हज़ार सात में जैव प्रौद्योगिकी विभाग, भारत अमेरिका विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंच ने संयुक्त रूप से खुराना कार्यक्रम बनाया और भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के वैज्ञानिक, मतलब ऐसे साइंटिस्ट को मौका देना जो आगे चलकर इस तरह के प्रोग्राम्स पे काम कर सके। इसके बाद देखिए अगले व्यक्ति हैं जिनका नाम क्या है, बीरबल साहनी। बीरबल साहनी ने जो किया काम वो पेलियो बॉटनी फील्ड में किया। पेलियो का मतलब क्या होता है, तो फॉसिल्स होता है। फॉसिल्स मतलब अवशेष जो होते हैं, और किसके, बॉटनी मतलब आपके प्लांट्स रिलेटेड। तो मतलब पादप जगत की अगर हम बात करें कि प्लांट रिलेटेड जब हम अवशेषों का अध्ययन करें, जीवाश्मों का अध्ययन करें, तो उसको कह दिया जाता है पेलियोबॉटनी। मतलब जैसे कोई ज, जंगल था वो जमीन के अंदर कई सालों पहले दब गया है, उसके बाद हमें उनकी लकड़ियों के जो सैंपल्स मिले, वो फॉसिल्स मिले, उनकी स्टडी के लिए जो है किसको जाना जाता है, बीरबल साहनी जी को जाना जाता है। इनके नाम पर एक इंस्टीट्यूट भी है लखनऊ में जिसका नाम क्या है, Birbal Sahni institute of palaeobotany. ये कहाँ पर है, लखनऊ में है। तो बीरबल साहनी जी बहुत ही इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं। He was born on fourteen November 1891 in West Punjab. ये भी उस समय के पाकिस्तान में हुए थे। He was a palaeobotanist and he studied the fossils of the Indian subcontinent. तो इन्होंने फॉसिल्स का स्टडी किया लेकिन इंडियन सबकॉन्टिनेंट के। तो जन्म 14 नवंबर अठारह सौ इक्यानवे पश्चिमी पंजाब, एक जीवाश्म विज्ञानी थे और उन्होंने भारतीय उपमहाद्वीप के जीवाश्मों का अध्ययन किया और किसके जीवाश्म, तो पौधों के, प्लांट्स के स्टडी किया है। इसके बाद बात करें, he was also sociologist work in archaeology. इन्होंने आर्कियोलॉजी जो पुरातत्व विभाग होता है, जैसे आज हमारे यहाँ एएसआई है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, बहुत सारी साइट्स की खुदाई करती रहती है कि धौलावीरा में चले गए, वो कहीं राखी गढ़ी में चले गए, तो ये जो चीज़ें होती है ये आर्कियोलॉजी तो करती है। तो ये उस डिपार्टमेंट में भी थे और इन्होंने बहुत सारे प्लांट्स के फॉसिल ढूंढे। In 1936 he was elected as a fellow of Royal Society of London. ये एफआरएस मतलब ये होता था उस समय जो इंटेलेक्चुअल होते थे उनको लंदन की जो फेलोशिप दे दी जाती थी रॉयल सोसाइटी के, तो उस समय एक उपाधि होती थी, एफआरएस होना एक बड़ी बात हुआ करती थी। इसके अलावा the highest British scientific honour which was awarded to Indian botanist for the first time. तो ये जो है एफआरएस इनको मिला था, जो उस समय काफी बड़ी चीज हुआ करती थी। इसके अलावा he founded the Paleo Botanical Society which later established the Institute of Palaeobotany on September 10 1946, और इसी का नाम अब Birbal Sahni institute of palaeobotany है। और मैंने बता दिया कहाँ पर है, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में ये देखने मिलती है। तो इसके बारे में भी याद रखेंगे। एक समाजशास्त्री थे और पुरातत्व में भी काम किया था। 1936 में इन्हें सर्वोच्च ब्रिटिश वैज्ञानिक सम्मान रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन का फेलो चुना गया, जो पहली बार किसी भारतीय वनस्पति शास्त्री पेलियोबॉटनिस्ट को दिया गया था। इसके अलावा उन्होंने पुरा वनस्पति समाज की स्थापना की, जिसने बाद में 10 सितंबर 1946 को पेलियोबॉटनी संस्थान की स्थापना करी, जो कहां पर है वर्तमान में, लखनऊ शहर में। इसके बाद बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति हमारे इंडिया के डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, जो भारत के राष्ट्रपति भी रहे, महामहिम भी बने। जब अटल बिहारी वाजपेयी थे तो अटल बिहारी वाजपेयी ने एपीजे अब्दुल कलाम को जो है राष्ट्रपति पद के लिए जो है इनको नॉमिनेट करवाया था। फिर बाद में ये इलेक्शन भी जीते, हमारे राष्ट्रपति भी बने। और इनको जो है मिसाइल प्रोग्राम जो है हमारा integrated guided missile programme IGDMP जिसको कहा जाता है, डेवलपमेंट प्रोग्राम है, उसके लिए बहुत ज़्यादा क्रेडिट दिया जाता है। हमारे यहाँ जो बेसिक पांच मिसाइल्स का प्रोग्राम था, जिसमें आपने अग्नि सुना होगा, नाग सुना होगा, पृथ्वी सुना होगा, ये सारी चीज़ों में इनका बहुत बड़ा रोल रहा। तो अबुल पकीर जैनुद्दीन अबुल कलाम, जो इनका फुल फॉर्म है ये याद रखेंगे, अबुल पकीर जैनुद्दीन अबुल कलाम। इनका जन्म कब हुआ? 15 अक्टूबर 1931 को। इसके अलावा he worked as aerospace engineer with defence research and development organisation DRDO के लिए भी काम किया। इसके अलावा इसरो के लिए भी बहुत सारा काम किया है। तो ये जो है इनके बारे में डीआरडीओ इसरो का तो आप समझ ही रहे हैं, बिल्कुल बहुत सारे लोगों के इंस्पिरेशन है ये। इसके अलावा जो है all the start of his career he design a small helicopter for Indian army. इन्होंने सबसे पहला जब कैरियर स्टार्ट किया है तो इंडियन आर्मी के लिए जो है हेलीकॉप्टर डिजाइन किया था। और बहुत सारी चीज़ें इनको लगा कि भाई हम डिफेंस में बहुत सारी चीज़ें डेवलप कर सकते हैं, तो उस फील्ड में बहुत काम किया। ये तक बोला जाता था कि भाई जब ये रिसर्च में रहते थे या जब पढ़ रहे होते थे तो इनको ध्यान ही नहीं रहता था कि इन्होंने खाना खाया है कि नहीं खाया है। इनके जो है इनको मतलब अपने फिजिकल लुक पर भी बहुत ज़्यादा वो नहीं हुआ करता था, बहुत ही ज़्यादा जो है मतलब डेडिकेटेड थे अपने काम की तरफ। इसके अलावा he was transferred to ISRO where he become the project director of Indian first indigenous satellite, जिसको एस एल वी थर्ड कहा जाता है। ये एस एल वी थर्ड जो है हमारा सक्सेसफुल प्रोग्राम था, उसके समय भी डायरेक्टर हुआ करते थे। A P J Abdul Kalam is known as the missile man of India for his contribution on the development of ballistic missile and launch vehicle technology. जो लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी और सैटेलाइट ले जाने के लिए और बैलिस्टिक मिसाइल जो एकदम निशाने पर टारगेट करती है उस पर बात करते हैं, तो ये मिसाइल मैन ऑफ इंडिया है। इसके अलावा जो है जो हमारा पोखरण में जो हमारा सफल, अभी एक मूवी आई थी आपने देखा होगा परमाणु, जॉन अब्राहम की, तो उसमें भी जो दिखाया गया था कि हमने जो परमाणु परीक्षण किया था उसमें पहला तो स्माइलिंग बुद्धा था, ये वाला जो किया था हमने इसमें भी जो है बहुत बड़ा रोल प्ले किया था, वो किसने किया था? तो एपीजे अब्दुल कलाम जी ने प्ले किया था। सर इसका पार्ट फर्स्ट कहाँ मिलेगा? इसका पार्ट फर्स्ट जो है साइंस वाला जो है कॉमन साइंस वाला जो प्लेलिस्ट बनी है उसमें जो है मिल जाएगा। इसके अलावा मैं इसी लेक्चर के नीचे भी कमेंट्स बॉक्स में इसका एक लिंक, पिछले लेक्चर का लिंक जो है पुट करवा दूंगा, तो वहां से भी देख लीजिएगा, या आप सीधे सर्च कीजिएगा achievements of Indians in science and technology, तो आपको मिल जाएगा इसी चैनल पे। हम्म, तो शिलोंग में, बिल्कुल शिलोंग में गए थे, स्पीच देते हुए देते मतलब काम करते करते ही जो है इनकी डेथ भी हुई। तो बहुत ही एक इंस्पिरेशन पर्सनालिटी है इंडिया के लिए। इसके अलावा ही played an important role in India's nuclear test at Pokhran in Pokhran second. Pokhran first 1964 में हुआ था इंदिरा गांधी के समय, और पोखरन सेकंड जो हुआ वो कब हुआ, एपी अब जो है अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय। तो अपने करियर की शुरुआत में उन्होंने भारतीय सेना के लिए एक छोटा हेलीकॉप्टर डिजाइन किया। उन्नीस सौ उनसठ में इन्होंने इसरो में स्थानांतरित किया गया, जहां भारत के पहले स्वदेशी उपग्रह प्रक्षेपण यान S L V third, satellite launch vehicle third के परियोजन निदेशक बने। फिर एस एल वी थर्ड के बाद P S L V, G S L V, G S L V M K third, ये सारी चीज़ें हम आज देख पा रहे हैं। ए पी जे अब्दुल कलाम को बैलिस्टिक मिसाइल और लॉन्च वाहन प्रौद्योगिकी के विकास में उनके योगदान के लिए भारत के मिसाइल मैन के रूप में जाना जाता है। और पोखरण में जो हुआ आपका 1998 में, पोखरण सेकंड में भी भारत के परमाणु परीक्षण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसके बाद जो व्यक्ति हैं इनका नाम है मेघनाथ साहा। मेघनाथ साहा बंगाल से आते थे, इन्होंने भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया हमारे यहाँ। उस समय जो है ये बांग्लादेश जो ईस्टर्न बंगाल हो गया था वहाँ पे इनका जन्म हुआ था 1893 में। उस समय तो बंगाल ही हुआ करता था। 1905 में आपने सुना होगा बंगाल विभाजन हुआ था। तो 1905 में बंगाल के दो टुकड़े कर दिए गए, एक बन गया वेस्ट बंगाल और एक बन गया ईस्ट बंगाल। इसलिए आज भी वेस्ट बंगाल का नाम के ऊपर जो है तृणमूल कांग्रेस बोलती रहती है कि हम इसको जो है बांग्ला जो है प्रदेश नाम रख दें या फिर बंगाल नाम रख दें, लेकिन अभी जो है ये सेंटर पॉलिटिक्स और स्टेट पॉलिटिक्स के कारण ये नाम नहीं बदला जाता है। कहा जाता है कि ये कहीं ना कहीं हमें 1905 की याद दिलाता रहता है वेस्ट बंगाल कि भाई विभाजन हुआ था। तो उस समय जो है इनका जन्म वहाँ पे हुआ था और ही renowned physicist of that time. तो फिजिक्स की फील्ड में इनका बहुत बड़ा रोल रहा। मेघनाथ साहा जी का 6 अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे को ढाका बांग्लादेश में जन्म हुआ और उस समय के एक प्रसिद्ध भौतिक वैज्ञानिक थे। इसके अलावा he worked in the arena of thermal ionization of elements and later developed the Saha equation. इनकी इक्वेशन बहुत फेमस है जिसको साहा इक्वेशन, जो भी फिजिक्स में काफ़ी रिसर्च करते हैं थर्मल थर्मोडायनेमिक्स के ऊपर, तो वहां पे इनकी इक्वेशन काम आती है। And the equation is use for interpreting spectra of stars in astrophysics. इसके अलावा he has been credited for inventing the instrument for measuring the weight and pressure of solar rays. तो सोलार रेज का प्रेशर और उसका वेट नापने के लिए भी इन्होंने काम किया। He was the chief architect of river planning in India and they prepared the plan for the Damodar valley project. जो दामोदर रिवर वैली प्रोजेक्ट है, जो कि हम हमारे यहाँ दामोदर को आप पढ़ेंगे तो दामोदर को कहा जाता था ये एकदम बंगाल का सौरव है, मतलब इसको सौरव ऑफ बंगाल पढ़ते होंगे आप।
लेकिन आजकल आप नहीं सुनते हैं कि सौरव ऑफ बंगाल है, ये बंगाल में कोई बाढ़ वाड़ नहीं लाती। ये एक ऐसी रिवर है दामोदर जिसको बायोलॉजिकली डेड रिवर भी कहा जाता है। मतलब इसके पास इतनी सारी इंडस्ट्रीज हैं कि पूरी तरह से इसके अंदर कोई बायोलॉजिकल लाइफ नहीं है। जो फिशेस होती हैं, एक्वेटिक लाइफ होती है, वो सारी चीज़ें मर चुकी हैं क्योंकि इतना इंडस्ट्रीज का वाटर जाता है। तो एक समय पे दामोदर इतनी ज़्यादा भयानक हुआ करती थी। वैसे कोल भी जो है आज इंडिया में सबसे ज़्यादा दामोदर के पास ही है, तो बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ यहाँ पर बसी हुई हैं। तो बहुत बाढ़ लाती थी बंगाल में पूरा का पूरा। जैसे आज आप असम में देखते हैं कि असम में हर साल बाढ़ आ जाती है, वैसे एक समय था जब बंगाल में हर बार दामोदर जो है इतना ज़्यादा परवान पर रहती थी कि पूरा उजाड़ कर रख देती थी। तो उस समय इंडिया ने एक बहुत इंपॉर्टेंट काम किया था, दामोदर वैली प्रोजेक्ट स्टैब्लिश किया था, और इसके पीछे भी मेघनाथ साहा का बहुत बड़ा रोल रहा। बंगाल से ही आते थे। उन्होंने तत्वों के थर्मल आयनीकरण के क्षेत्र में काम किया और बाद में साहा समीकरण विकसित किया। खगोल भौतिकी के तारों के स्पेक्ट्रम में व्याख्या करने में भी इन्होंने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है और सौर किरणों के अंदर वजन और दबाव को भी जो है नापने की कोशिश करी थी। इसके अलावा मैंने बताया भारत में नदी नियोजन के मुख्य वास्तुकार थे और उन्होंने दामोदर घाटी परियोजना, जिसको जो है अमेरिका के कई प्रोजेक्ट से कंपेयर किया जाता है आज भी, उस तरीके से जो है जाना जाता है। बिल्कुल फर्स्ट मल्टी वैली प्रोजेक्ट हुआ करता था। तो उस समय वाकई मतलब उससे पहले अगर आप देखेंगे तो बंगाल आज भी बुक्स में पढ़ते हैं आप Damodar is the sorrow of Bengal, कि बंगाल का जो शोक है वो है दामोदर, लेकिन आज शोक नहीं रहा क्योंकि due to the Meghnad Saha और भी बहुत सारे लोगों का इसमें क्रेडिट है जिन्होंने इस बड़े प्रोजेक्ट को डेवलप किया। इसके बाद डॉक्टर राजा रमन्ना, डॉक्टर राजा रमन्ना की बात करें तो डॉक्टर राजा रमन्ना जो थे, होमी जहांगीर भाभा, होमी जहांगीर भाभा के बारे में बात करें तो होमी जहांगीर भाभा की जो डेथ है वो मिलती है 24 जनवरी 1966। 11 जनवरी को हमारे लाल बहादुर शास्त्री जी की डेथ हुई 66 में, और उसके ही 13-14 दिन बाद जो है होमी जहांगीर भाभा की डेथ हो गई। और इसके पीछे बताया जाता था कि सीआईए की साजिश थी। सीआईए जो है सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी, अमेरिका की खुफिया एजेंसी है। जैसे इंडिया में आईबी चलता है या रॉ चलता है, पाकिस्तान का I S I S I चलता है, आपका यूएसएसआर का केजीबी चलता था, वैसे ही सीआईए का बहुत बड़ा रोल बताया गया था कि होमी जहांगीर भाभा उस समय हमारा जो न्यूक्लियर टेस्ट था वो कर देते तो उससे पहले ही इनको मार दिया गया था। तो ये जो है आपका सीआईए के की इसमें साजिश बताई जाती थी। तो जब इनकी डेथ हो गई तो उस समय जो हमारी प्रधानमंत्री बनी थी इंदिरा गांधी, बिल्कुल इनके बारे में मैंने लास्ट लेक्चर में बताया हुआ है कुमार शर्मा, तो आप लास्ट लेक्चर देखिएगा। होमी जहांगीर भाभा की मैंने बहुत सारी कहानी बताई थी, कैसे जो है लंदन गए थे, वहाँ से फिर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम आए।
ये सारी चीज़ें बताई हैं। लेकिन ये जो थे, मैं इनके सामने इसलिए बता रहा हूँ कि जब होमी जहांगीर भाभा की डेथ हो गई थी तो मान लिया जा रहा था कि भाई इंडिया जो है 20-25 साल पिछड़ चुका है, अब तो हम कोई भी न्यूक्लियर टेस्ट या एटॉमिक टेस्ट नहीं कर पाएंगे। तब इंदिरा गांधी ने एक व्यक्ति को आगे लेकर आई थी जिनका नाम था डॉक्टर राजा रमन्ना, और राजा रमन्ना बने थे हमारे एटॉमिक प्लान के जो है हेड। फिर इन्होंने भी आगे चलकर काफ़ी रिसर्च किया और हमारे स्पेस प्रोग्राम में इनका भी बहुत बड़ा रोल रहा। इन्हीं के नाम पर आज जो है आर आर कैट है, Raja Ramanna centre for atomic technology, ये इंदौर में है, ये इन्हीं के नाम पर है, जो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का ही एक यूनिट है। बार्क जो है बॉम्बे में है, ट्रॉम्बे में, मुंबई में आ जाता है ये भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, इसकी ही एक यूनिट है जिसको आर आर कैट कहा जाता है, वो इन्हीं के नाम पे, राजा रमन्ना जी के नाम पे। तो Raja Ramanna was a renowned physicist and the nuclear scientist of India. He had a multifaceted personality and played the roles of a technologist, nuclear physicist, administrator, leader, musician, Sanskrit literature scholar and philosophy researcher. देखा जाए तो हम इनको जानते किसमें है, न्यूक्लियर साइंटिस्ट के तौर पर ज़्यादा जानते हैं, लेकिन बहुत सारी फील्ड्स का नॉलेज था, पॉलीमेथ थे, बहुत ही सारे बहु जो बोला जाए कि प्रतिभाओं के धनी हुआ करते थे ये। तो डॉक्टर राजा रमन्ना भारत के प्रसिद्ध भौतिक वैज्ञानिक और परमाणु वैज्ञानिक थे। उनकी बहुमुखी व्यक्तित्व था और उन्होंने एक प्रौद्योगिकी परमाणु भौतिक वैज्ञानिक, प्रशासक, नेता, संगीतकार, संस्कृत साहित्य के लिए जाना जाता है। इसके अलावा ही interest was in nuclear physics and particularly attention to atomic research and he became the head of Bhabha atomic research centre Trombay Bombay. ये कब बने थे तो मैंने आपको बता दिया, जब किसकी डेथ हो गई थी, होमी जहांगीर भाभा जी की डेथ हो गई थी। इसके बाद he was often referred to as the father of India's nuclear programme. वैसे तो हम जहांगीर को भी कहते हैं, मतलब होमी जहांगीर भाभा जी को भी कहते हैं, लेकिन इनको भी जो है उसमें कंसिडर किया जाता है। इसके अलावा he receive the Shanti Swarup Bhatnagar prize for science and technology in 1963। देखा जाए तो आज जो है हमारे यहाँ एक इंस्टीट्यूट है जो आपको मैं पढ़ाऊंगा अभी आगे चलकर, जिसको कहा जाता है सी एस आई आर। ये सी एस आई आर जो है इसका फॉर्मेशन 1945 में हो गया था और इसके द्वारा एक ही अवार्ड दिया जाता है जो साइंस की फील्ड में सबसे बड़ा अवार्ड है। जैसे भारत रत्न नागरिकों को दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड है, लेकिन साइंस की फील्ड में दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड कौन सा है? तो शांति स्वरूप भटनागर प्राइज है फॉर science and technology, इनको मिला है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट बात हो गई। Padma Vibhushan in 1975, Padmashri in 1968 and Padma Bhushan in 1973, सभी कुछ मिला हुआ है इनको। इसके अलावा he was also appointed as the union minister of defence in 1990। तो 1990 में जब आपका किसकी सरकार बनी थी, तो पहली बार जो है 1989 में राजीव गांधी को हरा दिया था, एक चुनाव लड़ा था, राजा हुआ करते थे वीपी सिंह जो थे, विश्वनाथ प्रताप सिंह जो थे, उनकी कैबिनेट के अंदर इनको डिफेंस मिनिस्टर बनाया गया था। तो उनकी रुचि परमाणु भौतिकी और विशेष रूप से परमाणु अनुसंधान में थी और बॉम्बे के ट्रॉम्बे में भाभा जो परमाणु अनुसंधान केंद्र के अध्यक्ष भी बने। उन्हें अक्सर भारत के परमाणु कार्यक्रम के जनक के रूप में जाना जाता था। इसके अलावा उन्नीस सौ तिरसठ में विज्ञान और प्रौद्योगिकी में शांति स्वरूप भटनागर बता दिया, पद्म भूषण, पद्मश्री और पद्म भूषण विभूषण भी मिला है, पद्मश्री भी मिला है और पद्म भूषण भी मिला है। तो तीनों ही चीज़ें मिली हैं। 1990 में केंद्रीय रक्षा मंत्री के रूप में भी नियुक्त किया गया था। किसकी सरकार में? तो मैंने आपको बताया वीपी सिंह जो थे हमारे प्रधानमंत्री बने थे। ज़्यादा समय उनकी सरकार नहीं चल पाई थी, 91 में वापस से री-इलेक्शन हुए थे और पीवी नरसिम्हा राव फिर भारत के प्रधानमंत्री बने थे। परमाणु भौतिकी में उनके अविश्वसनीय योगदान के लोग उन्हें याद करेंगे, ये तो है। इसके बाद एक और व्यक्ति हैं जिनको कहा जाता है प्रफुल्ल चंद्र रे। अब प्रफुल्ल चंद्र रे कौन है, इनके बारे में भी सुन लीजिए। तो बहुत ही जो है इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है। आज बोला जाता है कि इंडिया की जो मेडिसिन है, इंडियन मेडिसिन शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा वर्ल्ड में जिसने नहीं खाई होगी। मतलब इंडिया आज फार्मास्यूटिकल वर्ल्ड में इतना बड़ा जाइंट बनकर बैठा है कि विश्व में कहीं पर भी कोई ना कोई मेडिसिन खाई ही होगी इंडियंस ने। उसके पीछे जो है कौन व्यक्ति रहे, प्रफुल्ल चंद्र रहे। इन्होंने बंगाल केमिस्ट जो फार्मास्यूटिकल कंपनी थी, जो इंडिया की पहली फार्मास्यूटिकल कंपनी स्टैब्लिश करने में प्रफुल्ल चंद्र रे को बहुत बड़ा रोल दिया जाता है। तो देख लेते हैं प्रफुल्ल चंद्र रे को। ये प्रसिद्ध शिक्षाविद, रासायनिक थे जिन्होंने भारत की पहली दवा कंपनी बंगाल केमिकल्स और फार्मास्यूटिकल्स के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। तो famous academician chemist known for being the founder of Bengal Chemist and Pharmaceutical, India's first pharmaceutical company. तो भारत की पहली फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाने के लिए प्रफुल्ल चंद्र रे को जाना जाएगा। इसके अलावा इन 1889 प्रफुल्ल चंद्र रे को प्रेसिडेंसी कॉलेज कोलकाता में रसायन विज्ञान का सहायक प्रोफेसर चुना गया था, असिस्टेंट प्रोफेसर बने थे। इसके अलावा चमत्कारी नाइट्राइट और इसके डेरिवेटिव पर उनके प्रकाशन ने उन्हें दुनिया भर में पहचान दिलाई थी। तो उन्होंने नाइट्राइट के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था, उसके बाद काफ़ी चर्चाओं में आ गए थे। इसके अलावा एक शिक्षक के रूप में उनकी भूमिका महत्वपूर्ण थी, क्योंकि उन्होंने भारत में युवा पीढ़ी के रसायनिकों को भारतीय रसायन विज्ञान में स्कूल बनाने के लिए प्रेरित किया। और मेघनाथ शाह और शांति जैसे प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक जो शांति स्वरूप भटनागर थे, वो इनके शिष्य ही बताए जाते थे, छात्रों में स्वरूप भटनागर भी थे। तो यहाँ पर 1889 में Prafulla Chandra Ray was chosen as the assistant professor of chemistry in Presidency College Kolkata. और publication on miraculous nitrite and its derivative, इसके कारण इनको काफ़ी ज़्यादा ब्रिटिशर्स ने भी इस समय इनकी नज़र इनकी तरफ गई थी। और he is a teacher of significant as the inspired young generation chemist in India to build up an Indian school of chemistry. तो बहुत सारे लोगों को इंस्पायर भी किया। इसके अलावा मैंने बताया फेमस इंडियन साइंटिस्ट जैसे मेघनाथ शाह का नाम पड़ा, शांति स्वरूप भटनागर जी का पड़ा, इनके ये सब मतलब ये उनके टीचर थे, ये सारे उनके स्टूडेंट्स हुआ करते थे। तो ये चीज़ पता चल गई। प्रफुल्ल चंद्र ने भारत में उद्योगों के विकास में योगदान दिया और उन्होंने अपने घर से काम करते हुए बहुत कम संसाधनों के साथ भारत में पहली रासायनिक कारखाना स्थापित किया। और 1901 में इस अग्रणी प्रयास के परिणाम स्वरूप Bengal chemical and pharmaceutical works limited का गठन हुआ। तो ये जो है आज इंडिया की फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री इतनी बड़ी इंडस्ट्री हो गई है, जैसा मैंने बताया कि कोई ऐसा अछूता नहीं रहा है विश्व में। अगर यूएस में रहता होगा, तंजानिया में रहता होगा, मोरक्को में रहता होगा, उसने इंडियन मेडिसिन खाई ही खाई होगी। तो ये जो है क्रेडिट आज क्यों ऊपर है, इसके पीछे जो है हमारे प्रफुल्ल चंद्र रे रहे, इन्होंने घर से ही काम करना स्टार्ट कर दिया था, है ना। Prafulla Chandra Ray had contributed in developing industries in India. He set up the first chemical factory in India with very minimal resources working from his home.
तो ये वर्क फ्रॉम होम उस समय से कर रहे थे। फिर इन्होंने बंगाल फार्मास्यूटिकल्स का डेवलपमेंट किया 1901 में। In this pioneering effort resulted in the formation of Bengal chemical and pharmaceuticals work limited. अब तो ये भारत सरकार ने इसको एक्वायर कर लिया है। इसमें जो है सबसे पहले एचसीक्यू सबसे ज़्यादा यहीं बनती थी, अब तो नहीं बनती है। जो हाइड्रोक्लोरोक्विन की बात सुनी होगी आपने, कोविड के समय काफ़ी चर्चाओं में थी, तो ये जो है वो वाली मेडिसिन थी। तो यहाँ पे हमने जो है काफ़ी साइंटिस्ट के बारे में बात कर ली है। तो इन साइंटिस्ट के बारे में जो भी चीज़ें हैं, कोई डाउट्स है तो इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा इस लेक्चर की पीडीएफ इस टेलीग्राम लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जो एक और अपडेट है, अभी मेरा लगभग पाँच मिनट में एक और सेशन स्टार्ट होगा जो कि लाइव ही रहेगा, वो एमपीपीएससी के एस्पिरेंट्स के लिए रहेगा। तो मैं वहाँ पर आर्ट एंड कल्चर का टॉपिक पढ़ाऊंगा, तो उन चीज़ों को भी आप वहाँ पे देख सकते हैं। तो होप ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हुई होगी। अगर ये सीरीज़ आपको अच्छी लग रही है, जो भी सजेशंस है कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you very much for watching this. Have a great day.